हेलो फ्रेंड्स, मैं राधिका R Bantu Recipe में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बनाएंगे चिल्ली पनीर। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो यदि आज की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं चिल्ली पनीर।
चिल्ली पनीर बनाने के लिए मैंने लिया है दो सौ ग्राम पनीर, एक शिमला मिर्च, एक प्याज, तीन चम्मच लिया है मैंने कॉर्नफ्लोर, एक हरी मिर्च, दस से बारह लहसुन की कलियां जिसे मैंने बारीक काट लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा इसे भी मैंने बारीक काट लिया है, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच लिया है मैंने सोया सॉस, दो चम्मच लिया है टमाटो सॉस, दो चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच विनेगर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चुटकी लिया है मैंने अजिनोमोटो। ये ऑप्शनल है, यदि आपकी इच्छा हो तो डालिए, नहीं तो इसके बिना भी आप इसे बना सकते हैं। नमक स्वाद के अनुसार। इस रेसिपी में सब्जियों की कटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने पनीर लिया है तो पनीर को मैंने चौकोर शेप में काटा है, उसी शेप में मैंने शिमला मिर्च को भी काटा है, ये देखिए, और प्याज को भी इसी तरह से काटा है, और इस हरी मिर्च को मैंने थोड़ा सा लंबा करके काटा है, आप देख सकते हैं। इससे क्या होता है, सब्जियां जब एक जैसी कटिंग होती है तो हमारा चिल्ली पनीर देखने में तो बहुत ही बढ़िया लगता है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होता है। यदि आप पनीर को ट्रायंगल शेप में काट रहे हैं तो शिमला मिर्च को भी ट्रायंगल शेप में काटिए तो सब्जी बहुत ही बढ़िया दिखेगी। सबसे पहले हम इस पनीर को एक बाउल में डाल लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, इस पर डालेंगे हम काली मिर्च पाउडर। ये मैंने फ्रेश काली मिर्च को कूट के दरदरा पीसा है, आप चाहे तो इसका पाउडर भी ले सकते हैं। नमक डालेंगे, फिर डालेंगे हम इस पर कॉर्नफ्लोर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि पूरे पनीर पे इसकी कोटिंग हो जाए। इस तरह से मिलाते जाएंगे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से। मैंने पनीर को पूरे कॉर्नफ्लोर में अच्छे से कोट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम एक पैन में दो बड़े चम्मच तेल डालकर तेल को गर्म करेंगे। मैं यहाँ पनीर को सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब इसमें एक एक क्यूब्स हम रखते जाएंगे और इन्हें चारों साइड से हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें फ्राई करना है। फ्राई करने से क्या होता है कि जब हम इस पनीर को ग्रेवी में डालते हैं तो ये टूटते नहीं है और इस पर एक क्रिस्पीनेस आ जाता है, उससे चिली पनीर का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। ये जो बचा हुआ कॉर्नफ्लोर है इसे हम बाद में यूज करेंगे। चिल्ली पनीर खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बनाने में भी बहुत आसान है, बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। इस तरह से हमें पलट पलट कर इसे हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है।
आप देख सकते हैं ये हल्के से सेलो फ्राई हो गए हैं, तो इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम उसी पैन में डालेंगे बारीक कटे हुए लहसुन और अदरक और इन्हें हल्का सा पका लेंगे। ये हल्के से पक गए हैं। साथ ही में डाल देते हैं हरी मिर्च, इसे भी सिर्फ हल्का सा पकाएंगे हम। अब हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च, प्याज और इन्हें हल्का सा पका लेंगे। आप यहाँ पर हरे प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं, उसे भी डालने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है चिली पनीर का। और इसे हमें एक मिनट के लिए चलाते हुए पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है हमें, सिर्फ ये हल्के से सॉफ्ट हो जाए। एक मिनट हो गए हैं, प्याज भी हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे soya sauce, tomato sauce, red chilli sauce, कुटी हुई काली मिर्च और इन सबको अच्छे से एक मिनट के लिए चलाते हुए पकाएंगे। साथ ही में हम इसमें डाल देते हैं अजीनोमोटो और विनेगर, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब जो कॉर्नफ्लोर बचा था हम उसमें थोड़ा सा पानी डालकर एक घोल तैयार कर लेंगे। यदि आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं बचता है तो आप एक चम्मच कॉर्नफ्लोर अलग से एक कटोरी में लेकर उसे घोल लीजिए और एक पतला घोल तैयार कर लीजिए। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने कॉर्नफ्लोर घोल के रखा था, अच्छे से मिक्स कर देंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से ये ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है, तो यदि आप थोड़ा सा और पतली रखना चाहते हैं इसकी ग्रेवी तो और डाल लीजिए। धीरे धीरे ये गाढ़ा होने लगेगा। साथ ही में हम डाल देते हैं नमक। नमक थोड़ा ध्यान से डालिए क्योंकि जो हम सॉस यूज करते हैं उसमें भी नमक होता है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर। आप यहाँ पर टमाटर का भी यूज कर सकते हैं यदि आप टमाटर खाना पसंद करते हो तो, लेकिन टमाटर आप लास्ट में ही डालिए क्योंकि आप इसे पहले डाल देंगे तो वो टमाटर गल जाएंगे। और इसमें सब्जियों का थोड़ा सा क्रंचीपन जो रहता है वो बहुत ही टेस्टी लगता है, तो इसलिए इस रेसिपी में सब्जियों को पूरी तरह से नहीं पकाया जाता। अच्छे से मिक्स कर दीजिए और एक मिनट के लिए और पका लीजिए।
एक मिनट हो गया है, गैस बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। लीजिए, गर्मा गर्म चिल्ली पनीर बनकर तैयार है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you friends you watching my video.